हलो एवरीबन, वेलकम बैक तो अगेन SR एडिटिंग सोन दोस्वाज में आपको टॉफ फाइफ ट्रेंडिंग AI इमिजिस क्रीट करना सिखाने वाला हूं जिसमें आप ऐसी ऐसी और ऐसी इमिजिस के साथ और भी कई तरह की इमिजिस जनरेट कर सकते हैं वो भी अपने फेस के साथ इसके लिए आपको कोई और भी अप्लिकेशन डाउनलोड करने की जरुवत नहीं है सबी चीज़े दोस्तों एकी जगा पर हो जाएंगे सो कैसे क्रिएट करना है इसके लिए आपको वीडियो को पूरा देखना होगा ठीक है और हाँ काफी मेहनत लगी है इस वीडियो को बनाने में सो आप एक लाइक करके हमारे काम का अप्रिशेट कर सकते हैं और चैनल पर मेरे जान नए है तो क्या करना है को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन प्रेस करें सबसे पहले क्रोम ब्राउजर में एसार एडिटिंग जोन लिखकर सर्च करना होगा नाव फॉस लिंक को क्लिक करना है और एसार एडिटिंग जोन के ऑफिशल वेब साइट पर आ जाना है अभी आपको बिंग 3D AI जनेरेटर टूल शो हो जाएगा उस पर आप क्लिक करेंगे यहाँ भी आपको 4-5 AI फोटो क्रिएट करने का ऑप्शन मिल जाएगा जैसे इस तरह की फोटो अभी काफी ट्रेंडिंग है यह फोटो भी काफी पसंद की जा रही है हनुमान जी वाली इसी के साथ यह इमेज इस भी दोस्तो ट्रेंडिंग है जिसमें आप अपने नाम लिख सकते हैं और कुछ इस तरह की अलोन बॉय वाली इमेज भी पसंद की जा रही है मैं आपको आपके फेस के साथ जन्रेट करना सिखाने वाला हूँ दोस्तो ची के साथ मैंने कुछ प्रॉंम्ट्स भी आपको दिये हैं यह प्रॉंम्ट्स अभी काफी ज़्यादा वाइरल हैं आगे उसे भी देखेंगे दोस्तो इमेज क्रेट करने के लिए जिसे आपको इस चाइप की प्रेट करनी है मैं आपको create करना भी जिल्दी जिल्दी सिखा देता हूँ create one पर click किया अभी आपको अपना gmail या phone number टालना होगा मैं यहाँ पर अपना phone number टाल देता हूँ then create password करना है फिर यहाँ पर आपको first name and last name लिखना है अभी date of birth फिल करके next कर देंगे next step में आपको इस hand वाली image के direction में second object वाली photo को करना है और last में आपको जो OTP आपके number या अपने gmail का यूज किया तो gmail पर आया होगा उसको आपको डाल देना है आपके ID तयार अब बारी image कैसे create करनी है so इसके लिए मेरी जान आपको फिर से back आजाना है sr editing zone site पर जोन की जगा आप अपना नाम अपनी company या जिसका भी नाम आप रखना चाहते है ना आप रख सकते है और create पर click कर देंगे जी हां कुछी तिर में हमारी images create हो गई जो काफी कमाल की लग रही है बॉस एक बार में पसंदा आने पर आप दुबारा भी try कर सकते है इस बार तो काफी कमाल की images generate हो गए download करने के लिए simply three dots पर click करके download वाले options से download कर लेना होगा इसी तरह से हनुमान जी वाली photos create करने के लिए यहां create now वाले button को press करना है और यहां SR editing zone की जगा पर आपको अपना नाम लिख देना होगा अभी create now पर click करेंगे और कुछी देर में हमारी photo बनका ready डेन डेन वैसे phase भी मैं आगे change करूँगा इस site पर so please video को skip नहीं करनेगा photos तो यहां काफी कमाल की बनके ready हो गई है आपके नाम से आगे phase भी change करना जानेंगे उससे पहले मैं photo डाउनलोड कर लूँगा यहार सभी photo all are amazing यहार इस तरह से आप इन सभी photos को just create now वाले button से create कर सकते हैं जैसे मैंने यहां create now पर click किया अभी sr editing zone की जगा पर अपना नाम लिखा और create कर दिया कुछी दिर में हमारी कमाल की photo दोस्तों बनकर ready हो गई है बस आपको create now वाले button पर click करना है और नाम change करना है sr editing zone की जगा अपना नाम लिख देंगे boy है तो ऐसी रहने दे girl photo create करने के लिए boy की जगा girl कर देंगे और create कर लेना है images यार काफी सही बन गई इसे के साथ ये top 10 प्रॉड्म में जैसी images बनानी है ना वो copy कर लेंगे इस तरह से last में आपको create now वाला button मिल जाएगा उसको click करेंगे और यहां prompt paste कर देंगे now अपना नाम change कर लेंगे और create कर लेंगे और image generate हो जाएगी अभी दोस्तों बार ही है अपनी photo से face कैसे match करें so इसके लिए आपको site में सबसे नीचे face swap now का option मिल जाएगा इस पर click करना होगा अभी जो photo हमने generate की थी वो लेनी है अभी target photo में अपनी photo आपको लेनी है मैं ये वाली photo ले लूँगा और swipe वाले option पर click कर लेना होगा अभी आपकी photo बन के ready हो चुकी है face भी match हो गया मेरी जान बिना quality loss की होगा इसी के साथ जिस photo का भी आप face change करना चाहते है न उसको उपर रखना होगा और target face में अपनी photo आपकी photo बहुत ही असानी से तयार हो जाएगी लेकिन दोस्तों यह हनुमान जी वाली photo में अगर आपको face रखना है तो ऐसे में आपको create करते time आपको कुछ prompt अलग लिखना होगा नहीं तो आपके eyes सही से create नहीं होगी इसके लिए आपको जब आप photo create करेंगे तो prompt में अपने नाम के साथ यहां सबसे पहले realistic boy with sunglasses भी लिखना है बन जो photo create होकर आएगी उनको आप face swap वाले option से आसानी से अपनी photo के face से match कर सकते है जैसे कि आप देख सकते हैं हमारी photo का face match हो गया है friends कैसी लगी video comment में ज़रूर लिखें video को like करें share करें और मुझे comment में संग में यह भी बताना है यार आपको भी कोई prompt आता है क्या इंतिजार करूंगा comment का अभी के लिए bye bye ठेक के मरी चान